पनोर्म कुरूप जो सोचता है वो करता है यह आप सब को पता है कि फ्लोर्टेस्ट से पहले कैसे बिधायकों ने पाला बदने की कोशिस की लेकिन भारती जनता पार्टी और नितीज कुमार ने मिलकर उन सभी बिधायकों को फ्लोर्टेस्ट के दिन बुला लिया कई बिधायक रडार पर चड़ गए इन बिधायकों के रडार पर चड़ते ही एक तरफ जहां आरजेडी से नितीज कुमार काफी जादा नराज है कि उनके बिधायकों को लगतार तोड़ने की कोशिस क्योज की जा रही है आपने देखा कि सदन के अंदर तीन विधायक फ्लोर टेस्ट के दिन इधर पाले में आकर बैट गए यानि कि जदियू के साथ हो गए तो जदियू जहां एक तरफ तीन विधायकों को राज़त से तोड़ लेती है तो वहीं आपको बता दे कि किस तरीके से कल भारती जन्ता पार्टी ने कॉंग्रिस से दो और एक राज़त से विधायक को तोड़के ऑपरेशन लोटस की शुरुवात कर दी है 2024 के चुनाओ के पहले देश भर में अब संकट मडराने लगा है अलग-अलग दल के जो नेता है जो सुप्रीमों है वो काफी जादा परेशान है भारती जन्ता पार्टी के उपरेशन लोटस कब उनके पार्टी के अंदर घुश जाए और कब उनके विधायकों को तोड़ ये कोई नहीं जानता आपने देखा होगा कि कल किस तरीके से राज सभा का चुनाओ हो रहा था उत्तर प्रदेश में और क्रॉस वोटिंग जो है वो सपा के लोगों ने कर दिया सपा के निताओं ने कर दिया जिस वज़ा से ऑपरेशन लोटस यूपी के बाद बिहार बिह बिहार के से होते हुए हिमाचल प्रदेश में भी वहीं इस्तितिया बनी हुई है और हिमाचल के बाद अब नजरे चली गई है असम पर जिहां असम में भी ऑपरेशन लोटस की तैयारी सुरू हो गई है दरसल आपको बता दे कि बिहार में जहां एक तरफ कॉंग्रेस के ब में भी पार्टी को करारा जटका लगा है कॉंग्रेस के प्रदेश कारेकारी अध्यक्ष राणा गोस्वामी ने ही पार्टी छोड़ दिया है अब वो भाजपा में जा सकते हैं जोगरगाट के वरिष्ट नेता राणा गोस्वामी से पहले भी कई नेता कॉंग्रेस को अपना समर्थन दे दिया इस तरह कुछी दिनों में असम में तीन बड़े नेता कॉंग्रेस से लग हो चुके हैं केसी वेनु गुपाल के नाम लिखे पत्र में राना गुष्वामी ने लिखा है कि मैं असम कॉंग्रेस के कारेकारी अध्यक्षपद से इस्थिपा दे रहा इसके लावा कॉंग्रेस के सक्रिय कारेकरता के तोर पर भी अपनी जिम्मेदारी छोडं रहा हूं माना जा रहा है कि कॉंग्रेस के नेता की भाचपा की Central Leadership से मुलाकात हो चुकी है इसके लावा असम में CM हिमन्त विश्वत सर्मा से भी मुलाकात हुई है हाली में सर्मा दिल्ली गए थे और इस दोरान लोग सभाव मिद्वारों के नाम पर मन्थन हुआ था माना जा रहा है कि राना गोस्वामी को भाजपा से टिकट भी मिल सकता है इसलिए वो भाजपा में जा रहे हैं सर्मा ने मंगलवार को कहा कि राना गोस्वामी जो रहाट से मजबूत नेता है यदि वो आते हैं तो हम सभी पार्टी में उनका स्वागत करेंगी गोस्वामी दो बर कॉंग्रेस के विधायक रह चुके हैं संभावना ये है कि 2026 के विधान सवाचुनाओं में ही जो रहाट के किसी सीट से उनको उतारा जाएगा बात दिसंबर 2021 की है जब कॉंग्रेस के विधायक ससी कांदास ने भी सरकार को यह करते कहते हुए समर्थन दिया था कि मेरे छेतर में इससे ज़्यादा काम होंगे इस परदास को पार्टी ने निलंबित कर दिया यही नहीं पार्टी विरोधी गती विदियो के चलते सिदिक्की एहमद और सर्मान अली एहमद को भी सस्पेंड किया जा सुका है 2021 में हुए तूट के बाद अब कही न कहीं चर्चाएं तेज हो गई हैं देश भर में ओपरेशन लोटस की तयारी में भारती जनता पार्टी है असम, हिमाचल परदेश, बिहार और उधर जारखड में भी निगाहें कॉंग्रेस के बिधायकों पर भारती जनता पार्टी की पड़ चुकी है तो आने वाले दिनों में 24 के चुनाओं के पहले बड़ी भगदर कॉंग्रेस में मस्ती भी देख रही है नसर्फ एक राज में बलकी बिहार सहित कई राजियों में ऐसी इस्तितिया उत्पन हो गई है क्या होता है अगामी दिनों में इस पर भी हमारी चर्चाएं जारी रहेंगी फिलाल भारत लाइब के इस वीडियो में इतना ही जुड़े रहें हमारे चैनल के साथ धन्यवाद पेटियम नमबर नोटकली 9386816700 धन्यवाद